उत्तराखंड का जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क इस वक्त चर्चा में है। इसकी वजह है जिम कॉर्बेट पार्क के टाइगर नहीं बल्कि बाघों के संरक्षण के लिए बने देश के सबसे पुराने नेशनल पार्क में अवैध मजारों का बनाया जाना। आस्था के खुलासे के बाद धामी सरकार एक्शन में है। जंगल में मजार पर सीएम धामी क्या कुछ बोले हैं ये आपको दिखाएँगे, लेकिन इस बीच आपको बता दें कि सीएम ने कहा है कि अतिक्रमण को हटाया जाएगा, देवभूमि में ये सब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। क्या कुछ कह रहे हैं वो सुनिए।
उत्तराखंड की देवभूमि में अवैध मज़ारों का अधर्म, क्या एक्शन ले रही है सरकार? इन तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर धामी जी। बहुत बहुत स्वागत है पुष्कर जी आपका आज तक पर। सर, मेरा पहला सवाल है, आज तक लगातार ग्राउंड रिपोर्ट कर रहा है, कई जगहों पर देखा गया है कि जो वन विभाग की जमीनें हैं वहां पर मज़ारें बनी हुई हैं, क्या एक्शन ले रहे हैं? क्या कुछ सर्वे भी आपने कराया है? दर्शकों को बताइए।
देखिए, उत्तराखंड के अंदर जितने प्रकार का भी अतिक्रमण है वो सारा ही अतिक्रमण हमने हटाने का निर्णय लिया है। और जो अतिक्रमण के पीछे लोग हैं, चाहे वो मजार जिहाद के नाम से कहिए, लैंड जिहाद के नाम से हों या किसी और जिहाद के नाम से, देवभूमि पर किसी भी कानून के विरुद्ध, धर्म के विरुद्ध कोई भी काम नहीं हो सकता है। उसके लिए हमने निर्णय लिया है कि हमने सभी का जहां एक तरह से <clears throat> सर्वेक्षण करवाया है और उस सर्वेक्षण में अभी तक एक हज़ार से ज़्यादा ऐसे स्थान चिन्हित किए गए हैं। उन सभी स्थानों पर जो भी निर्माण हुआ है, अतिक्रमण हुआ है, उसको कहा है कि उसको स्वतः ही लोग हटा लें जो इसके पीछे हैं, अन्यथा हमारा प्रशासन हटाएगा।
एक सवाल ये उठता है कि अब आपने अभी एक्शन लिया है, आपने सर्वे करवाया है, क्योंकि ये मज़ारे जब हम लोगों ने रिपोर्ट की तो लोग बता रहे हैं काफी पहले से कई जगहों पर हैं, तो क्या पहले वन विभाग से चूक हुई मानते हैं आप?
देखिए, ये मामला ध्यान में तब आया है जब तेजी से डेमोग्राफिक यहाँ पर चेंज हुआ है। उसको लेकर जहाँ पर मज़ारें हैं, मदरसे हैं, ये जो डेमोग्राफिक चेंज है उस पर जहाँ हमने स्पेशल ड्राइव चलाने का भी निर्णय लिया है और इस प्रकार के जो अतिक्रमण है उसकी जांच करवाकर उस पर कार्रवाई का भी निर्णय लिया है।
सर, कॉर्बेट नेशनल पार्क है, लोग दूर दूर से घूमने आते हैं। हम लोग जब रिपोर्ट कर रहे थे तो वहाँ भी दो तीन ऐसी जगह मिली जहाँ पर फॉरेस्ट एरिया के बीचों बीच या किनारे में बनी हुई थी, क्या उसके खिलाफ भी कोई एक्शन लिया जाएगा?
ये जहाँ भी ये अतिक्रमण है, जहाँ पर भी इस प्रकार का गलत काम हुआ है, गैरकानूनी काम हुआ है, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
और कई हम लोग जगह रिपोर्ट करने गए हैं तो कुछ लोग बता रहे हैं कि एक पीर के नाम पर सौ सौ मज़ारें हैं, जबकि कहा जाता है कि अगर किसी की मृत्यु होती है तो एक जगह पे एक मज़ार होती है, तो क्या ये न्याय संगत है कि एक आदमी की मज़ार दस जगह?
देखिए, हम लोग कानून को मानने वाले लोग हैं, विधि को मानने वाले हैं, भारत के संविधान पर विश्वास करने वाले लोग हैं।
जी। जी।
जो भी भारत के संविधान के खिलाफ है, विधि के खिलाफ है, कानून के खिलाफ है, जो हमारी न्याय व्यवस्था है, जो देवभूमि के खिलाफ है, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
और जो धर्म के खिलाफ है उस पर भी कार्रवाई होगी।
कई स्पॉट्स पर यह देखा गया सर कि जिन जो मज़ार की सेवा कर रहे हैं उनकी जब मृत्यु हो रही है तो उनकी भी मज़ार बना दी जा रही है।
नहीं, जहां पर भी मैंने कहा है कि कोई एक स्थान की बात मैं नहीं कर रहा हूं, जितने स्थानों पर भी, और इसको हमने प्रारंभ कर दिया है जहां भी जो है कानूनी तरीके से, और हमने उनको पहले
हम्म। हम्म। हम्म।
संदेश भी दिया है, उनको सूचना भी दी है कि अगले छह माह के अंदर ये सब काम पूरे कर लें, और नहीं तो हमारा जो भी प्रशासन है वो काम को पूरा करेगा।
सर लगभग कहाँ कितना डिमोलिशन अब तक हो चुका होगा और क्या आपका एक्शन प्लान आगे का है, जो एक नसीहत भी आप देना चाहें उन लोगों को जो, जो उन्होंने बना रखी है इस तरह की मज़ार?
प्रदेश के अंदर अनेकों स्थानों पर आए हैं, कुछ मामले न्यायालयों के अंदर भी चल रहे हैं और जैसे जैसे उनके मामले आएंगे और न्यायालय का जो भी आदेश आएगा उस पर भी हम लोग कार्रवाई करेंगे।
हम्म। अच्छा, क्या ये मज़ारों को लेकर भी है या अवैध मंदिर या और भी अगर चीजें पाई जाती हैं उनके खिलाफ भी एक्शन होगा?
नहीं नहीं, जो भी जो भी अतिक्रमण है, जो इस प्रकार का कब्जेदारी है, वो यहाँ पर नहीं होगी।
जी। मेरा आखिरी सवाल आपसे है सर, विपक्ष अब इसको, इस चीज को मुद्दा बनाएगा आने वाले वक्त में, आपका क्या जवाब होगा?
देखिए, हम सबके साथ न्याय चाहते हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी का जो हमारा ध्येय वाक्य है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास।
जी।
हम किसी के साथ तुष्टिकरण पर विश्वास करने वाले लोग नहीं हैं। आजाद भारत के इतिहास में जो माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो योजनाएं चलाई हैं, वो सारी योजनाएं किसी एक वर्ग को ध्यान में रखकर नहीं चलाई गई हैं और जो हमारे काम है उन्हीं से प्रेरणा लेकर, जिससे कि हर वर्ग का उत्थान हो, सबके साथ न्याय हो, तुष्टिकरण किसी का ना हो।
मेरा एक आखिरी सवाल आपसे, पहले भी सरकारें रही हैं, आपको तो लगता है क्या पहले भी इस तरह का एक्शन लिया जा सकता था अन्य सरकारों द्वारा?
अब देखिए, जो पहले की सरकारों ने नहीं लिया वो भी हम ही को लेना है।
हम्म।
मतलब जो सरकारें पीछे काम छोड़ गई हैं उन कामों को भी पूरा करना है।
कोई स्पेसिफिक सरकार?
मैं कह रहा हूं कि जितनी भी सरकारें अब मुझसे पहले थी, उन्होंने जो अच्छे काम किया उन कामों को बढ़ाना है, जो काम उनसे छूट गए उन कामों को भी पूरा करना है।
जी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो ये थे हमारे साथ उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर धामी साहब। इन्होंने साफ कहा है एक्शन लगातार जारी है और एक नसीहत भी दी उन लोगों को जिन्होंने अवैध तरीके से मज़ारें बना रखी हैं, वक्त रहते हटा दें वरना प्रशासन और शासन की सख्ती बरतेगी। कैमरामैन नीरज कुमार के साथ समर्थ श्रीवास्तव, उत्तराखंड आज तक।
तो सिर्फ जिम कॉर्बेट ही नहीं, रामनगर से 30 किलोमीटर दूर उत्तराखंड के कालाढूंगी में वन विभाग की जमीन पर अवैध मजार बनाए गए हैं। देखिए आज तक की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
जिसकी जहां मान्यता वहां बना लेते हैं मज़ार। ऐसी कहानी हमको तब पता चलती है जब हम कालाढूंगी के जंगलों में काफ़ी अंदर आते हैं और यहाँ हमको मज़ारें नज़र आती हैं। पहले तो आपको मैं दिखाऊं जहां मैं मौजूद हूं, मेरे इर्द गिर्द आपको केवल और केवल जंगल नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर कई जानवर भी आते रहते हैं और ये पूरा जंगली इलाका है जहाँ से, जहाँ पर कोई भी धार्मिक चीज़ खड़ी करना गलत है, चाहे मंदिर हो, चाहे मस्जिद हो, चाहे मज़ार हो। ऐसा सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी है और सरकार का निर्देश भी है। पर अब जो मज़ार मैं आपको दिखाऊंगा वो मज़ार है कालू सायद पीर की। और ये जो मज़ार यहाँ पर है, ये यहाँ के लोग कहते हैं कि सालों से है, ये मज़ार यहाँ पर खड़ी हुई है। पर मसला यहाँ पर ये है कि ये लोग ये भी बताते हैं किसी को नहीं पता कि वो पीर साहब जो हैं उनकी मृत्यु कहाँ पर हुई थी। आमतौर से माना जाता है, कहा जाता है कि मज़ार जहाँ पर होती है वहीं पर होती है जहाँ पर पीर की या किसी इंसान की मृत्यु हुई होती है। पर जब यहाँ से हम बातचीत करते हैं तो ये बताते हैं कि इनको नहीं पता कि कहाँ मृत्यु है, और जहाँ जिसकी आस्था है, जहाँ जिसकी श्रद्धा है, वहाँ पर वो मज़ार खड़ी करते हैं। और इन्हीं के नाम से लगभग सौ के ऊपर मज़ारें आप बता सकते हैं, खुद ही बता रहे हैं कि रेलवे स्टेशन से लेकर गुजरात, हैदराबाद, लखनऊ और जाने कहाँ कहाँ है। तो ये मज़ार जो यहाँ पर खड़ी है, इसका इनको खुद भी नहीं पता है कि इसमें ये असल मज़ार उनकी है या नहीं है, या उनकी उन पीर साहब की मृत्यु कहाँ पर हुई है। तो सवाल ये उठता है कि वन विभाग की नाक के नीचे किस तरह से इस तरह की मज़ारें खड़ी होती हैं और किस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं चादर वगैरह पूरी चढ़ी हुई है और एक पूरा यहाँ पर व्यवस्था करी गई है, झंडा भी आपको यहाँ पर एक नजर आएगा। तो ये सारी व्यवस्थाएं यहाँ पर करी गई हैं और यहाँ पर लोग यही बार-बार कहते आए हैं कि यहाँ पर उनकी आस्था है और इसी वजह से ये मज़ार यहाँ पर खड़ी है। अब सवाल ये है कि अगर आस्था के नाम पर ही जब वन विभाग की ज़मीनें, सरकारी ज़मीनों पर मज़ारें बनने लगेंगी तो शायद सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग के साथ साथ सरकार के आदेशों की भी धज्जियां उड़ती नजर आएंगी। कैमरामैन नीरज कुमार के साथ समर्थ श्रीवास्तव, आज तक।